Hello students, good morning. CLASS 8TH SANSKRIT nine chapter first lecture. बेटा आज आप पढ़ेंगे उपसर्ग प्रत्यय चा। उपसर्ग और प्रत्यय आज आप पढ़ेंगे। तो उपसर्ग क्या होता है? SANSKRIT के विशाल शब्द भंडार में उपसर्गों का योगदान महत्वपूर्ण होता है। उपसर्ग वे शब्दखंड होते हैं बेटा जो निश्चित अर्थ को प्रकट करते हैं, परंतु वाक्य में उनका प्रयोग स्वतंत्र रूप से नहीं किया जाता। उपसर्ग धातु के समीप आकर धातु को नया अर्थ देते हैं। उनकी संख्या 20 निश्चित है। कुछ विद्वान इनकी संख्या 22 बताते हैं। जैसे गच्छति मीन्स जाता है, आगच्छति मीन्स आता है, अवगच्छति जान लेता है, अधिगच्छत प्राप्त करता है। अप दीपक दीपकः तिमिरम अपाकरोति, दीपक अंधेरे को दूर करता है। अति पितृदर्श गुणम मात्रा गौरवेणानिरुच्यते, गौरव माता पिता से 10 गुना बढ़कर है। अनुपुत्रः जनकम अनुकरोत, पुत्र पिता का अनुकरण करता है। आओ स्वर्गात गंगा अवतरत, स्वर्ग से गंगा उतरती है। अधि गुरुतम विद्याम शुश्रुवा अधिगच्छति, आज्ञाकारी छात्र गुरु से विद्या प्राप्त करता है। आ आगच्छ देव देवेशा, हे देवों के देव आइए। उत उदयत यदि भानु पश्चिमे दिग्विभागे, यदि सूर्य उदय पश्चिम दिशा से हो। उप उपसर्पन्ति छात्रास्तम सद्गुरुवम ज्ञान्यत, छात्र ज्ञानदाता सदगुरु के पास पहुंचे। अभि देवदत्तो अहम अभिवाद्य, मैं देवदत्त प्रणाम करता हूँ। प्रात्यत ही निदाहे भास्करो लोकपाला, संसार का पालन करता सूर्य भी ग्रीष्म में तपता है। वयमपि परितुष्टा बलकले, हम तो बलकल चीर पहनकर ही संतुष्ट है। दर्पणात् प्रकाशः परावर्तते, दर्पण से रोशनी लौटती है। प्रतिजाने ऋणम तुभ्या यथा काले पेचितम, यथा समय ऋण लौटाने की प्रतिज्ञा करता हूँ। अब बेटा ये प्रत्यय है जो शब्दांश धातुओं के अंत में जुड़कर उनके अर्थ को पूर्ण करते हैं या बदलते हैं, उन्हें हम प्रत्यय कहते हैं। जैसे कृत्वा प्रत्यय, ठीक है, तो कृत्वा प्रत्यय का प्रयोग करके अर्थ के लिए किया जाता है, जैसे पढ़कर, लिखकर, खाकर, पीकर इत्यादि। गम कृत्वा, गत्वा मीन्स जाकर, श्रु प्लस कृत्वा, श्रुत्वा मीन्स सुनकर। अब आपका लेक्चर फिनिश हुआ बेटा, अगला लेक्चर कल पढ़िएगा। आप लोग अपना होमवर्क नोट कीजिए। होमवर्क में ये गच्छति, अवगच्छति, आगच्छति, अधिगच्छति, ये आपको नोटबुक में लिखना है और ये लर्न करना है। अगला लेक्चर कल पढ़िएगा। Thank you class. कल आप प्रत्यय पढ़िएगा। Thank you class.